जिन्द हिनाएक जया है आलत खाज दिनाथा जिन्द हिनाथ जिन्द गुजरास मराथा जाविड उन्द लवन्द जिन्द हिनाथ जल यम आदंका उचल जड़े जड़े तम सुब्र नाथे जाए तम सुब्राज शिश्वाँ दावे तब जयागाथा जयागान मंदल खाएक जयाए आलत खाज दिन्द गाथा जयागे जयागे मंदल खाएक सर्वान्ना विनंती कि तैन्नी आपल स्थान ग्रहन कराव कुल सच्चु सन्माननिय कुलपतिन न दिक्षान्त समारंभ प्रारंभ होतसलेचे गोशित करावे सन्मानिय कुलपतिन न दिक्षान्त समारंभ प्रारंभ होतसलेचे गोशित करतो विद्यापिठाचा 36 दिक्षान्त समारंभ प्रारंभ प्रारंभ होतसलेचे गोशित करतो हैं तुन्दर आकाणि दे सुन्दर आखाश त्याहुनी सुन्दर भारत दे भारता सरी भूशन ऐसा रम्य विदर्व प्रदेश दे सुन्दर आखाश त्याहुनी सुन्दर भारत दे भारका सरी भूशण ऐसा प्रम्य विदर्व प्रदेशे सुन्दर आकाश इशे कुशे विद्या पेठाचे जान की इंद्रशासी युगासे नवतन्ताथा नवमन्ताथा इशनवे निरदेश भायतासरी भूशण ऐसा प्रम्य विदर्व प्रदेशे सुन्दर आकाश प्रति भावन्ताथे हे आजर कुशितन्याथा प्रयोक जागर्या ग्रीजा प्रदेशान विद्या नाजेवे नदीयन पी ये पावति सावे भायता सही गूशन ऐसा न्वम्य विदर्व प्रदेशे सुन्दर आकाश महान दर्ष्ता नवक्रांतीचा उन्सकडाजनु सात पुल्याचा शिल्बकार पंजाब रावया स्वप्नाचा सरवे भारता सरी भूषन ऐसा प्रम्य विदर्भक्रदेश्ते सुन्दर आखा शित्यावुणी सुन्दर भारते भारता सही भूशन हैसा प्रम्या विधर बक्त देः ले सुन्दर आका ले सुन्दर आका ले सुन्दर आका सारस्मति वंदन आका ले सारस्मति यह सुन्दर आका साल जय शार्य दे वागेश्वरे जय शार्य दे वागेश्वरे विधिकंड के विध्योधरी वागेश्वरे वागेश्वरे जय शार्य दे वागेश्वरे जय शार्य दे वागेश्वरे जो तने परी कारती तुझे जोचने परी कारती तुझे मुखरम रशारग चंद्रमा उसडे तुझा आसा तुने उसणे तुझा आसा तुने चारी युगाची पूर्णिमा तुझे आक्रुपे से खांद्ने नित्व शुदे अमचा शिरी नित्व शुदे अमचा शिरी पाकेश्वरी जयशान दे पाकेश्वरी जयशान दे पाकेश्वरी पाकेश्वरी जयशान दे मिरता तुछी बिले भरे, मिरता तुछी चतुरा कनामयं गुदे, चतुरा कनामयं गुदे संगीत जन्माय नवे, संगीत जन्माय नवे, जड़ता मतीचे भंगली, उन में शकल पातरु बरी, पाहरो नाला खंजिरी, पाहरो नाला खंजिरी, पाहरो नाला खंजिरी, वागेश्वरी विधिकन के विद्याधरी वागेश्वरी वागेश्वरी जयाशायदे वागेश्वरी जयाशायदे वागेश्वरी जयाशायदे वागेश्वरी विद्याधरी जयाश्वरी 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 ज डक्टर पंजाबरा देश्म कुरुषे विद्यापराचा चाथिस्वा दिक्षाद समारमाला मी सर्वपृतम आदर निये डक्टर पंजाब भग के बाउसाब देश्म के आँचा पावन स्मुतिस विदमर अभिवादन करतो। मंचार उपस्तित मारश राज्याची सन्मानी राज्यपाल महुदय तथा विद्यापराचा कुलपती तसताचा कारगाम चाद्यक्ष माननी श्री बगत सिंग कोशारीजी यांचे दिक्षाद समारमाचा शुब प्रसंगी मना पसुन स्वागत करतो। महुदय शुब सोलला आपली उपस्तित लाबला बदल हे विद्यापरेट आपले उरुनी हाए। अकोला जिल्ला तीर सन्मानी न आमदार, जिल्ला दिकारी, पोलीश मास अंचालक, अभ्यास मनाचे सदस्य, पद्विक आंग्षे, प्राध्यापक, निवंत्रित, शेतकरी, पत्रार बंदू, प्रस्तारमाध्योंचे प्रतिनी दी इता सर्व उपस्तित लाँचे मी स्वागत करीता है. तानी लेखनाचे सुद्दा आवड है, त्यामलेज, शिक्षक, लेखक, आनी पत्रकार मनुन त्यांचे यसस्वी कार्गेदर है ली, तानी उतरांचल प्रदेश क्यूं आनी उतरांचल संगर्श इवं समाधान ये दोन पुस्तके प्रकाष्ट के लिली है, पास प्रकाष्ट के लिली है, राज्य मिदिमंडल सभाकरात आनी संसाथ या दोनी सभाकरात तैनी सभासत मुन त्यांचे निवर जाली होती, शरांचे तलागारत लोग पर देता है, आनी तसंपुर्ण उत्तरा खंड राज्यात सारुजनिक नेतिमान और वलकली दाता, इंचन वहसता सोबतत कृषिक शेतरात आपने मोठे योगदान है, पान्या पासुन ग्रीन हैड्रोजन, बाम्बू तसे उस, नेपियर या पासुन इथेनल निर्मिती वो त्यात इंद्यना चा वापर, टाको केसा पासुन आमले निर्मिती, या सोबततत महामार के जनमार क आपने गंगान अधिवर चे प्रकल्प इत अधिक शेतरात आपने योगदात अमुल्या है, सर आपने एक यशवशी उद्धो जगाने शेतकर देखे लाहाद, पेट्रोल दिजल चा मारादी साथा रस्तावर भाहनां चे गर्दी लक्षात गेता, आपन नेह में नवन आपने में सांगता, रस्ते चांग ले, गाव चांग ले, शेहर चांग ले, यह प्रत्तक्सात अमजावने करता हाथ, कृषिश एतराशी आपना निकरता संबंधा है, आज आ प्रसंग एक अश्टबली वक्तिमत्ना पदमस्री, प्रद्धापक मोटे लाज मदा ने सानमा ने अथितिमन उपस्तिता, प्रद्धापक मदान है विविदा प्रतिष्टी सांस्तान चे पदावर काम के ले, ते या विद्धापिटाचे माजी कुलगुरु है, या सोबतर दीन दाल उपाद्य पशुवद्य की विद्धापिट मथुरा, इते सुदा सराणी कुलगु प्रद्धापक मदान या विद्धानान अभियांतर के शेत्रा ते विशिष्ट शेवे बद्धिल या वर्शी जानेवर दोनर बावीस मदे भारा सरकाने प्रतिष्टित पदमस्री देवन सन्मानित के लिए, विद्धापिटाचा अचा अधिक्षान समारां भाएक महतु पनलत पासोन आम्मा सर्वान साथी स्वय मूलन अगाँची एक संदी व वविश्टातिल आश्टा अकराशा अचा अचा एक सपना है महदाय विद्धाइपिडार्अचा एकुन अक्राष जिल्या omega-दे विद्धाइपिडाचे कारक्षेतर विस्तारी तहए शिख्षा संशोधन, विस्तार शिख्षा तसे जन्नों की वा पायाबद बियानाइच उत्पादन कि विद्धाइपड़ेचे महदवारी जाब देरिया है सर विद्धाइपड़ेचा शक्षने कारक्रामा द्वारे कृषी वेतिरिकते तर सहा विशा मदे उच्चे शिक्षनाचा संधी विद्धारताना उप्रलब करून देना तियता है दर वरसे एक कुन 3211 विद्धारताना या विद्धाइपड़ात प्रविश दिला दातो महदय भारती कृषनांदन परिशत नवी दिल पुरस्क्रात इतर राजा तिल विद्धाइपड़ाती अफगनिस्तान, नेपा, एथिपया, नाइजिरिया, युगांडा, एजिप्ट, विएतनाव, भुतान या राश्ततिल विद्धारती या विद्धाइपड़ाता शिक्षन गेता है सर अतन्त अभिमानाचे गोष्टाइक आमचा विद्धाइपड़ाने माक्चावरसी आईश्यार्चा क्रमवारित विद्धाइपड़ातान सववी सिस्तान प्राप्त के लिया है सर आच्चा दिक्षान समारंबा मधे 234 पद्विदर, 321 पद्विदर, और 31 आचार विद्धाइपड़ाता पद्वा फ्रादान करना आगे है सोबतत सतिचा इस पदके और चोविस रोग पदिकेशे गुन्वंत विद्यार्थी वक कर्मे चारना प्रदान करना केता है सर आमचे विद्यार्थी एंसिसी मदे अत्यनता चांगल काम करता और अप्ला याठी कर्मे सांको सर महराष्ट राजा मदे जी स्फर्दा गयना ताली साइथ तो पूर्ना राजातून सवविस पदका भाईकी सोड़ा पदके आमचा विद्यापिटाथी विद्यार्थी निगेते ले सर अधूने अभिमानाची बावे सर माक्चावरसी आमच इसपन पूर् गुपरियार्थी निगें कि विद्यार्थी सरी प्रनलाच शरमा गैनि आए श्च एकता जार एक्सवर नाट प्र रंकी मिवनरी लाईस ता परमने तो महराष्ट्र लोक्सा अभणा मधे ऑंचे ख़ पस अट्छाविस् विद्यार्थी वेग्वाय अधिका परिक्साफे चर्चा या कारकमा मदे विद्धाइपधा चा विविधि माहम विद्धा लै याणी विविद्धा ने सव वागेतेलाइ. आमचा इथे PID ते सर्व विद्यारती है स्कॉरोशिप धारकाईट सर आनि या विद्यारता सोबत अच आमचा प्राध्यापकाने चो राष्टी स्तरावर वेगवरास परदामधे भाग्यों प्राधितोशक मियाले लए त्यामधे डॉक्टर विलासकर्चे, डॉक्टर इमा माना पुरे, डॉक्टर वन्दाना मड़के, डॉक्टर सपना बावसकर, डॉक्टर यसार शेगोकार, डॉक्टर प्रशा सिंकोट आनि डॉक्टर प्रमधी अधियर्वार यामचा समाईशा है सर, विद्यापिटा शिक्षना सुबत संश्वना मद सुधा अग्रिसरा है, नाश्नल लेवाल अंचाना स्टेरावर विद्यापिटान नाओ कमानला है, आज पारो तो एक्षे स्याहात्तर विविदी प्यकांचे वान, 1445 गर्जिनुसा तंत्रद्यान विद्यापिटा वि प्रकसित के लिया अनि सुबत स्याहा यंत्रा द्वारे विद्यापिटा वला साड़ेतीन कोटी चानिधी आमना दर्वशि प्राप्त होतो, सर यावर्शी ज्वाईरी चापुला सुरुची आनि पिरिक्वे साथना ये अत्यन तो अश्वन आपां विद्यापिटान अनि प्रकसित करना करता, 307 कोटी लाख निधी चाप प्रकल्प कारामने जाला है, डॉक्तर सीदी माई आमचे कारिकरी संचालक सजशात, तैंचा पार वानमा साड़ेतीन कोटी निधी चे प्रकल्प राजयो कांदी साइंस अन टेक्नोली याजमादा मतुन विद्या प्राप् अन टन करतो धन्यवाद देतो सर, सिरंद्य पद्धतिने कापुस वान विक्सद करना करता, स्विक्जर्लन सरकार याँचा अधिनिस्त, स्विस अंताराश्य। प्रकसित संचुदम फोरम याँचा द्वारे विद्धापिताला उत्कृष्ट संचुदम प्रकल्पमनन सनम अधर ने खाजदार संजे बहु धूतरे यांचा सहकार न विद्धापड़ा परम्शावक संग्नाप्राप्त जालाए तसेच या विद्धापड़ाला महाईति आनी तंत्रणयान मंतरा ना मारपत दाहा तेचा पंचान न कोटी मेरव निदे मदों सफ्रो टेकनलाजी पार प्रतमच या विद्धापड़ा अग्रिकल्चर युनिश्टिव मदे मियाला है और त्या मदन तुन आयोटी उद्धोजिक्ता केंदर स्थापन स्थापन करता हूँ तया बदला में संजे दो तरी सहाबंचे या तिकाने मी अभिनेंदन करतू आनी धन्यवाद देट सर भारती कर आश्टी महामार के प्राजिकरन यांचा साही याने विद्धापड़ा ने तीस महा काई शेत अलांचे निर्मित करोन तबद नौ दश्चा दहा लक्ष क्यूबिक घनमी तरपाना चा संजे किलाई जा मले 1225 सेक्तर जमिन सवरक्षी तुलिकाले इनाले या ति संक्रिश्वबाद यांचे विद्धा पिर सदेवर रुनी राहिए सर आपले आठवन आमाना सतत रहिए गटकरिशर आपन जावले उनाना मदेज आपन सीडिय प्लागे लोता तिकानी दहा एकर वर समोता फार्म आपन बजित ला अनि तया फार्म पांचा पाने चौपल गटकरिशिए अनि दिसते तया प्रक्तक विकाम अनि आपली चभी आमाना दिसे है सर आप आज में कमता करें दो आशे फांपान सीयाद स्लाइट तया खिकानी शरत सर्वर जायनी शरत पावर साईब यां चा प्रहतना तुनाम आपन शरत सोर देलोके ले सर दूसरा सरोवर जी है सीडी अपस घरकरी सर त्याला हमें नितीन सरोवर असनाव देतो है सर सर ग्रीन इनिसुटित माध्य मातून चार से किविक समय के सवर उज़ा प्रकलप विद्यापण कारमित के निलाए अनि त्याम वाले जोपास 30 लाग एओडा खर्चामता धर्वर शी वासना रहें उज़ा समवधर्न विद्यापण उज़ा समवधर्न ख्षेतरात अतुनने कामगेरी करिता महाराष्ट उज़ा विकास जनतना पूने यांचे महारपद उज़ा समवधर्न या विद्यापण पूरस्क्रच करना ताले है विद्यापण उज़ा अत्यंत महतों कामशी एक राख पुरक्ष आगवड के लिए है शर एक जूले साग जूले या धर्मयान कृशी सप्ता साजा कना तातो आंचे स्यासरत न अचे विद्यार्थी शिक्षान सवंशधान या विद्याधिक्त शेथकरन ताले है सविसी सदय तत्पर रस्ता अनि मनों जेक त्यस्यापण जूले धर्मयानी सवर पश्चे 15 गाहों मदे आमचे विद्यार्थि आमचे शासन्त पोषले अने 15 खेडा मदे आमचे तत्रिय अन्काटिकाने पोषले किए अत्यांत मोलाची काम आमचे विद्यार्थि करता हुआ दोनी संदेश, खुरुषिवानी, खुरुषिवार्ता, खुरुषि पतिरिका, खुरुषि सम्माधिनी, खुरुषि दिनदर्शिका, हलोकास्त कर, केबल तीवी, बलाग, परस्टिक्चन, विडो गॉंसपरेशन, घरप लाइं, मोबैला, इताधी कार्कराम, तरसे ति आए, माजा अप्रिया इड़ार्ची बानदवाननो, हाथ दिक्षान समान रहा मत्ता जीवस खरोकरस तुम्ची आईउशए तेले खास प्रसंगा है, प्रत्यक प्रत्यक प्रहत्ना तुम् यह से सवी वाल असे नाई, यह संदक्ष तुम्ता आथ मिशास वार्वेल, पर अप सभवाश जर अंबाए। ब मत्रह至 अंतर्भाइू विटासव रतिंगत कर वर राज्व धित कर्वाण हो तुम्यात्में टत्मने थाथ। तुमखा आत्म स्वार निंगी सपूर कोया गुरुण निता। तुम्हे आज्यात्मान नी तत्वुन जंकुशक्ता जुम्नाद्य लावानांता सामना करना सेट तुम्हे स्वत्ता तायर किरिव भाईजे और जौब जाओवग जाओं नहीं। तुम्हें आपला राष्ट्रो बार नी ताधास्तम बार अने तुम्ची वाइचारिक शम्रता आएका जया उन्च धाड़ाप्रामने मिक्षितो असमी आटिकाने कामना करतो या सभुष्टम ले तुम्हा सरोना सरावंग रिवका सोवन सभुष्टे चे असले नाते खोल वाल घुजला गिली है तुम्चा गुड़ु जलांचे पालकांचे आने तुम्चा सभुष्टे ताधर करा फेस तुम्चा भयुष्टाचे सिल्पार का रहे प्रतिसीत पद्वी आने प्रत्यकांचे मिपुनलाईग दा मना पासों अभिनान करतो याक्षनी सेउटी मी विद्यापिटाचे मानने कुलपदी आने महारश राज्यर राज्यपान मानने बगसिंग कोशारी साहिब आच्चा दिक्षान समारमाचे निवन्तन सिपना बदल मना पसों अभार व्यक्त करतो प्रमोग क्वावनाई मानने निचिंजी गड़करी साहिब आपला अमोले वेर काड़ू नालाग क्या बदल आमचे विद्यापिट आपले रुनियाइथ आबार्याओ सन्मान आतिती प्रमोग सरी मोटनलाजी मुदान साहिब आपले सुदामी याटे करें आभार व्यक्त करतो कारिकरी बदल सर्दामी सदस्य इतर मानने वर फ्रसा अमारे बांचे प्रतिनिदी या सर्वाण से त्या सुबदाच महाराश शासन अनि भार्तिक प्रिशा अन्दान परिशत नवी दिली याँचे गोड़ निरंतर सहकार यामले विद्यापिट आपले देए साध्य करें आशी आशा व्यक्त करतो जै ही जै महाराश्ट र्रो लो ल्याव यहला आपको हाँ उपन है यह जो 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 मानने कुलुपत्य महुदए मानने स्री नितिन जैराम गड़करी यानना स्री नितिन जैराम गड़करी याना डाक्तर आप साइन्स ही सन्माननी पदवी तसे पदवी परिक्षा उत्तीन होन पदवी स्पात्र ठरलेला वो प्रस्तोत सत्तिसाब्या देख्षान समारंबाद पदवी घेन्याची इच्छा असन्यारा पदवी अंक्षेना या बिद्या पीठाचा कारिकारी परिस्तेने पदवी प्रदान करेन्याची अनुग्या द्यावी ऐसी में बिन्ती करतो माननिय श्री नितिन जैराम गड़करी अन्ना डॉक्टर ओफ साइंस ही सन्माननिय पदवी प्रदान करने सथी सन्माननिय कुलगुरु विश्रे शादै शाचाई वाचन करतेल आदरनी महुदय अपलातील स्वार्त रहित सेवाभाव कारे कुशलता निरंतर संशोदन रत्ती प्रचंड इछा शक्ती वो त्याला साजे से अभ्यास पूर्ण कृतिती जोड आपले कारे अदूरिकित करते एक सर्व सामान्य कार करता ते अंतराष्टी पटलावरे सर्व मान्य लोग परिया नेतुत्वा परेंचा आपला परवास आमा देश वासे आना प्रेना दाई हाए समाज हीताला उदोजक्तिती जोड देतापन शेतिक शेत्राला दिलेले नविन दुरुष्टी कोन शास्वा सेत्यानी संपन शेत्करी संकल्पना कृतित आना रहे आदी केले मग सांगित ले आगति प्रमाने पना पसुन हड्रोजन, काकाव के सबसुन अमान वासीर्स आने बामू तता हुसा पसुन इत्यना निर्मिती प्रत्तक्ष साकरत सुजलाम सुपलाम समाज निर्मिती मदिल आपले योगदान पुडिल अनेक बिढाना दिशा दर्शक्त साहे ओ परमपरिक्स त्रोता मदोन उर्जा निर्मिती मदे स्वयम पुर्णता साधत अन्न दाता शेदकरी उर्जा दाता हुने आने गावपाति उलरस कृष्य प्रक्रिया उदोगांचे शुनुकला निर्मान करत शेतकरी उद्योजक निर्मिंदे चापले उद्धिष्ट निश्चितस आशे देया है राष्टी महामार्ग निर्मिदे मदे एकात्मित नियोजानाचे अनोकी उदारन घालून देताना महामार्ग निर्मिदे साथे अवश्यक गउन खजी उद्कल नातून डॉक्टर पंजार्वा देश्चित प्रक्षेतरा और अमरु सरोवरा प्रक्रमान दन्गत निर्मान जाले ला तीस महा काय शेतताले मदून बारशे चटिस टीसी अम पानी साथा निर्मान होत संचोनानाक्मक प्रक्षेतराना शास्वत सिंचन उपलब जाले है संपुर्ण देश बरातिल कृशी आने तत्सम विद्धय पिटाना दिशा दर्शक ठरदेले आ सारोजनी खिताचा उपक्रमातों महामारका चे जाया अधि घट करिच शास्वत जलस्त्रोत निर्मिती सह ग्राम वी का साथ्य होना रहे कृशी क्रांते चे प्रांते चे स्वर्गासी बावुसा अभिफाक के पंजावरा देशनो याना अभिप्रेथ कृशक उन्नतीन चा विचारावरेल आपले वार्चार बविशातिल सर्वत्त मुपलब्दी साथी आपले आला सिद्ध करिता है आपला कर्तुत्वाचा जोरावर महराशाचा देश पातिवर आणि देशाचा भूतलावर लोकित व्रद्धिगत वावा गवरावा वा आपला इच्छा शक्ती आणि कल्पनांचा माध्यमातुन निरंतर देश सेवा घरत राहो या शुबिचास आपना सारका कर्मयोध्यांचा सनमान करने अम्मा सर्वा करता अमृत योगा समाना है डक्तर पंजाबरो देशमुख प्रिश्टी विद्ध्यापिडाची आवतिने आज आपनास डक्तर आप सायंसी मानो पद्वी बहाल करता ना आपले प्रती प्रतार्ती ची भावना व्यक्त करतू सनमान निया श्री नितिन जैराम गड़करी आना विननती कि ते डॉक्टर आप सायंस या सनमान निया पद्वी चा सनमान निया कुलपती महु दयान करूं स्वीकार करतील क्या बोलना क्या हो है यानंतर मान्नेवरन विननती कि तन्नी मान पत्र प्रतान कराव पद्वी साथी विहीत केलेला अभ्यास्क्रम याशस्वी पड़ें पूर्ण केलेला अने विविद विद्या शाखेचा अधिश्थातान द्वारे साधर करने अते तसलेला पद्वी कांग्षिन न सनमान निया कुलपती पद्वी सा अनुग्रह करतील या विद्या पिठाचा फुलपती या पद्वी कांग्षिन न पद्वी पुर्षकाराचा अनुग्रह करेट आहे आणि त्याथ्या पदव्या प्रदान करीत आहे तसेच विद्यावस्त्रे परिध्यान करेनाची अनुग्या देत आहे पदव्युत्र विद्याशाखेचे अदेश्ठाता हे क्रमशाः डॉक्तर ओफिलोसोφी या पदवीकांग्सिनना अनुग्रह साथी सादर करतील सनमानन्य कुल्पति महोदै पद्वित्यर विध्या शाहीति डॉक्टर ओफिलोसोफि या पद्विकरिता उचित योग्यता प्राप्त पद्विकांग्शी आपना समोर्थ पद्विच्य अनुगरा सटी क्रमशा साधर करने जी अनुद्ने असावी पद्वी पूरस्क्राचा आपन अनुग्रा खरावा ही प्रार्थना डॉक्टर ओफिलोसोफी पद्वी कांशे तैंसे नाव घोशित होताच पद्वी अनुग्रा साथी व्यक्तिशाह साधर होतील चवान विवेक उत्तम वाओदने विनोज पुनलिक मुंडे तुकाराम बाड़ा साएं केंद्रे विचाल परमेश्वर ही पद्वी अनुपस्थितित प्रदान करने देता है अजय गुलाबराव गाठे गाठे कर श्रीकांत दत्तात रहे वाग पूनम प्रकाश्राओं दीपक शंकर्राओ मेहेकर हाड के पायल बंडू सपना सुहाज राजदेर कर दीलीप नामद्योराओ नलगे परदेशी प्रिया प्रदीप सिंग ही पद्वी अनुपस्थितित प्रदान करने देता है पाटील सुशान्त सुकुमार शेंडगे शरत अशोक सुर्वईया शोभा देविदास जादव धनश्री भारत खंडारे शुबांगी प्रकाश पेडडी लिकीता गायधनी अश्विनी हेमराज ओरारकर शुकुमार महादेव ही पद्वी अनुपस्थितित प्रदान करने देता है पाटिल दिशा अनन्त माली विपूल विलास पाटिल उदय हनुमंत राओ कडू शेलिंद्र कुमार यश्वंत अकंशा श्रिवास्ट कडगे निशान्त रमेश गजाकोष अविनाश विठ्थल वासुदेव नामदेव मते गावंडे अश्विनी बाबुर कुरुषी विद्याशाखेचे अधिश्ठाता हे क्रमशाह विविद्याशाखेचे तिल पद्वी कांशिन न अनुग रहा साथी सादर करतेल सनमानन्य कुल्पती मोदै कुरुषी विद्याशाखेचे तिल Master of Science Agriculture Horticulture Forestry Agricultural Biotechnology Master of Technology Agriculture Engineering आणी Master of Business Administration Agriculture या पद्वियान करिता उचित योकेता प्राप्त पद्विकांशी अपना समोर त्यात्या पद्वी अनुगराशाटी क्रमशा सादर करनेची अनुद्ने असावी पद्वी पूरसकराँचा आपन अनुगरा करावा ही प्रार्थना सनमान या कुल पति मोध कृषि विध्याशै केतिल Bachelor of Science, Honors Agriculture, Horticulture, Forestry Bachelor of Technology, Biotechnology Bachelor of Science, Honors Agriculture, Biznes Management आणी Bachelor of Technology, Food Technology या पद्वियान करिता उचित योकेता प्राप्त पद्वी कांशी अपना समोर त्यात्या पद्वी अनुगराशाटी क्रुशी अभियांत्री की विद्या शाखेचे अदेश्ठादा है बैचलर ओफ टेक्नोलोजी अग्रिकल्चरल इंजिनेरिंग पद्विकांग्शिन ना अनुग रहा साथ ही साधर करतील सन्मान निया कुलपती महोदय कुशी अभियांत्री की विद्या शाखेचे तिल बैचलर ओफ टेक्नोलोजी अग्रिकल्चरल इंजिनेरिंग या पद्वी करिता उचित योग्यता प्राप्त पद्विकांग्शि आपना समोर पद्वी अनुगरा साथी साधर करनेची पद्वी कांग्शि आपना समारंभास उपस्थित राहु शकले नाहीत तैन न तैन्चा अनुपस्थित पद्वी पुरस्करांचा अनुगरा करावा अशि विननती करतील सर्व पद्वी कांग्शि पद्वी पुरस्कार प्रदान होई परेंथ आपला जागे वर उभेरातील उभेरा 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 बच्चे बच्चे विध्या फीठाचा कुलपती या पदान्वे विदिवत प्राप जालेल्या अधिकारात मी आपनास करमसह डक्टर अफिलसोफी Master of Science Agriculture, Master of Science Horticulture, Master of Science Forestry, Master of Science Agricultural Biotechnology, Master of Technology Agricultural Engineering, Master of Business Administration Agriculture, Bachelor of Science Owners Agriculture, Bachelor of Science Owners Horticulture, Bachelor of Science Owners Horticulture, Bachelor of Science Owners Forestry, Bachelor of Science Owners Forestry, Bachelor of Technology पाई टक्नलोजी बैचलर अप शाइन्स ओनार्ट अगरीकल्चर विजिनेस मेनिजमेंट बैचलर अप टक्नलोजी फूट टक्नलोजी बैचलर अप टक्नलोजी अगरीक GG या पद्वी पुस्काराचा अनुगरह करी दाहे आनी विद्यापिठाचा पद्वी स्पात्र असलेला परंतु या पद्वा पद्वी दान समारंभास उपस्तित राहुन सकलेला पद्वी खांक्सिना ते जा पद्वी स्पात्र असलेल ती पद्वी त्याचा अनुपस्ते नीर निराली पदके आणी पारितोष के प्राप्त के लेल्या तैंजा विद्या शाखेतिल पद्वी धारकान्ना पाजा रण करतिल। नीर पद्वी धारकान्ना पाजा विद्या शाखेतिल पद्वी धारकान्ना पाजा रण करतिल। नीर पद्वी धारकान्ना पाजा विद्या शाखेतिल पद्वी धारकान्ना पाजा विद्या शाखेतिल पद्वी धारकान्ना पाजा रण करतिल। डॉक्तर पंजाब्राव देश्मुक जन्मशताप्ती सोर्णपदक, श्री मादव गंगादर भूम्रालकर हर्टिकल्चर रोख परितोशिक आनी अन्ना साहिब मादनी रोख परितोशिक, कुमारी देवकर छुबांगी प्रमोध. मस्टर और सायंस अग्रिकल्चर पधी परिक्षेट कुरिशिविद्याय विश्याद, सर्वादिक मुल्यंक प्राप्त पुरूर्ण नियोजीत प्रपंद साथर के लेंगा बदल, माननीय कुलगुरू प्रोफेसर बिठरराव राटी सुर्ण पथक, स्वर्गिय डॉक्टर भग्वांतराव बजर्व तुर्क्षडे सुर्ण पथक, डॉक्टर पंजाब रादेश्मिक रौप्य पथक आणी स्वर्गेशी लक्ष्मन्राव नर अर्पन्त उत्तरवार रोप्य पदक श्री वैरागले महेंद्र नंदलाण Master of Science Agriculture पधि परिशेद वनस्पति रोक्षास्त्र या विच्या सरवाधिक मुल्यांक प्राप्त करून नियोजी त्वेल प्रबंद साधर केला बदल स्वर्गशी अरिंद वीचनात वावदेश मुर्धी सुरन पदक कालकतिर कुष्णराव सकाराम जी घोडेश्वार सुन्ती सुरण पदक हेक्जामर अग्रिकल्चर रिजर्च एंड डिवलोप्मेंट फाउंडेजन रोप्य पदक राउत अक्षे मनोहर मास्टोर आफ साइंस आग्रिकल्चर पदि परिक्षेज वनष्पधि या विश्यार सरवादिक मुल्यां का प्राप्त करून नियोजीत वेलेद प्रबनत शादर केले बदल तसे स्मुलेन मदून सरवादिक मुल्यां का प्राप्त केले बदल पंजावरा देख्मी जन्म सताप जी शोरण पतक, मानिने कुलकुरू केलास हिरो जी बढ़ी राम जी उले माले शोरण पतक, कुमारी शाह शमा मेंबू Master of Science Agriculture पत्वी परिक्षेत पशु संवर्दन्व दुग्द वैसा या विश्यात सराधिक मुल्यां का प्राप्त करून नियोजीत वेड़ेत प्रबंद साधर केला बदल स्वर्गिय बाबाराव अनंत्राव देश्मी रोणे का रोप्य पतक, कुमारी काले सारीका समाधान Master of Science Agriculture पत्वी परिक्षेत कुशी विस्तार या विश्यात सराधिक मुल्यां का प्राप्त करून नियोजीत वेड़ेत प्रबंद साधर केला बदल स्वर्गिय बाबाराव दुग्द वेड़ेत प्राप्त करून नियोजीत वेड़ेत प्राप्त करून नियोजीत वेड़ेत प्रबंध साधर केला बदल श्री वामनराव महेंद्रे सर दिग्रसकर स्मुति सोर्ण पतक कुमारी पाठील आईश्वर्या दत्तात्रे Master of Science पद्वी परिक्षेद वनस्पती शरीर क्रिया बियाने तंतरत्रान या विशयात सर्वादिक मुल्यांक प्राप्त करून Master of Science पद्वी शिक्षन संस्ता अकोला पद्वी परिक्षेद Master of Science अग्रिकल्चर पद्वी परिक्षेद Master of Science पद्वी शरीर क्रिया बियाने तंतरत्रान या विशयात सर्वादिक मुल्यांक प्राप्त करून Master of Science पद्वी शिक्षन संस्ता अकोला पत्वी शिक्षेद Master of Science अग्रिकल्चर पद्वी शिक्षेद Master of Science अग्रिकल्चर पद्वी शिक्षेद Master of Science अग्रिकल्चर अग्रिकल्चर इंजिनेरिंग या पद्वी शिक्षेद Master of Science अग्रिकल्चर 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 इंजिनेरिंग पद्वी शिक्षेद Master of Science अग्रिकल्चर अग्रिकल्चर इंजिनेरिंग या पद्वी शिक्षेद अधिश्थाता क्रुशी हे 2020-2021 यावर्षात नेर निराली पदके आणे पारितुर्श के प्राप्तके लेल्या त्यांजा विद्या शाकेतिल पद्विधरान ना पाचा रण करतील सनमानने कुलपदी मोधे कुरुशी शाकेतिल बैचलर अफ साइंस, हर्डी कल्चर, एगरिकल्चर, फोरेस्ट्री, एगरिकल्चरल बाय टेकनोलोजी, बैचलर अफ बिजनेस अडिनिस्टेशन आणी बैचलर अफ टेकनोलोजी, फूड टेकनोलोजी पद्विपरिक्षान अन्न निकितन कुर्शी महाविद्दले वरोरा, एथुन किटक शास्त्र अणी मनस्पती रोग शास्त्र या विजएत, तसेज बैचलर अफ साइंस अगरिकल्चर पद्विपरिक्षेत, आठ सत्रान मदे स्रवादीक मुल्यांका प्राथ केले बद्दल, डप्टर शुती सुर्ण पदक, श्री नर्वादे सुध्रे सुरे कैलास, बैचलर अफ साइंस अगरिकल्चर पद्विपरिक्षेत, पुर्शी महाविद्दले आठ सत्रान मदे स्रवादीक मुल्यांका प्राथ केले बद्दल, स्वर्गया मातोशी परवता भाई महेंद्र सुर्ण शुती सुर्ण पदक, श्रीमती विमलाबाई देश्मिक रोप्य पदक, कुमारी खरबलकर वैश्नमी प्रमोध, बैचलर अफ साइंस हर्डीकल्चर पद्विपरिक्षेत, सर्वादीक मुल्यांका प्राथ केले बदल, स्वर्गया शांतारामजी बबन गावंडे सुर्ण पदक, कुमारी गावंडे प्रिया योगी राज, हाँ पूरसकार अनुपस्थितित प्रदान करने देता है, स्वर्गया रेनुरा उपक्या अन्ना साइब पद्विपरिक्षेत, सर्वादीक मुल्यांका प्राथ केले बदल, स्वर्गया डप्टर पंजारा उपक्या बावसाइब देश्मुक्स्मुति शुर्ण पदल, कुमारी बदर के प्रजक्त एकनाथ, बैचलर उप साइंस अगरिकल्चर पद्विपरिक्षेत, स्री शिवादीक मुल्यांका प्राथ केले बदल, स्री शिवादीक मुल्यांका प्राथ केले बदल, स्री शिवादीक मुल्यांका प्राथ केले बदल, स्री पीपी जोशी रोप्य पदल, कुमारी अडवानी मनिश बैचलर आफ साइन्स अग्रिकल्चर पधी परिशेश वनस्पति शरीर क्रिया शास्त्रा या विश्यात सरवाधिक मुल्येंगा प्राप्त केला बदल डॉक्टर अर्विंद मारोती धोप्टे रोप्टे बदल कुमारी पवार स्रेता संजय अदिश्ठाता क्रुशी अभियांतरी की हे 2020-2021 या वर्षात नीर निराली पदके आणे पारितोशिके प्राप्त केलेल्या त्यांचा विद्ध्या शाकेतील पद्वी धरानना पाचा रण करतील सन्मार नियकुलपती महोदय कृशी अभियांतरी की विद्ध्या शाकेतील पद्वी परिक्षेत प्राप्त केलेल्या बदल पत्केव पारितोशिके मिलवी लेल्या पद्वी धरानना साधर करिता है त्यानना पत्केव पारितोशिके देवन पुरस्कुर्थ करावे ही प् Bachelor of Technology Agricultural Engineering पद्वी परिक्षेत तसेज मुरुदाव जलसंदारत अभियांत्रिके या विशयात मुलीन मधुन सर्वादिक मुल्यांक प्राप्त केल्या बद्दल सर्गिय अजीद बेनीराम हरोडे स्मृति सुरणपदक ISAE Convention Memorial सुरणपदक कुमारी हुचे आश्मीनी वासुदेव संचालक शिक्षन हे 2020-2021 यावर्षाद उत्कुरुष्ट शिक्षक मनुन निवड जालेले शिक्षक आनना पाचा रण करतील सनमानेने कुलपती मोद उत्कुरुष्ट शिक्षक रफ्य परितोशिक वी सेक्षिस साधी निवड जालेलेना आपना समोर साधर करिता है जैनना परितोशिक द्यून पुरस्कुत करावे ही प्रार्थना श्री दामोदर कुष्णराव बल्ला रोफ्य पदा डॉक्टर यू एस पुलकरनी संशोधन संचालक हे 2020-2021 यावर्षात उत्कुरुष्ट संशोधन कार्या केले बदल निवड जालेले संशोधकाना पाचा रण करतील सन्मान्य कुल्पति मोदर उत्कुरुष्ट संशोधन साथी पुरुस्कुरुष्ट डॉक्टर केजी जोशी रोख पारितोशी शेतकर रैनना तातकार हाईदेशीर अशा मुद्यावर्षी की वाँ पशुविद्यान विशयात विद्या पिट्या मदे उत्कुरुष्ट संशोधन केला बद्दल निवड जालेले संशोधकाना साथर करीता है तैनना रोख पारितोशी देवन पुरुस्कत करावे ही प्रार्थना श्री जी डी चंदनकर श्री जी दी चंदनकर श्री एम एस दांगे डॉक्तर एसस मुझे राधा केशन शांती मलोतरा रोख पारितोशी कुरुष्टिव पुरुस्कत करावे ही प्रार्थना डॉक्तर वी एस काले डॉक्तर पी के नागरे हाँ पुरस्कार अनुपस्थितित प्रदान करने देता है डॉक्तर एम पी वाग डॉक्तर ए एम सुनकामड़ डॉक्तर ए के सदावरत कुरुषी शास्तर पशुविद्नयान मस्तविद्नयान आनि कुरुषी अभियंत्री की या शाकान मदून राश्टिय स्तरावर उत्कृष्त संश्विद्न के लेबद्दल स्वर्गिय डॉक्तर पी एस खानकोजे सुर्णपदक डॉक्तर एस आर कायवंडे कुल सच्चिव हे 2020-2021 या वर्षा करिता शिक्षकेतर कर्मचारयन मदून उत्कृष्ट कर्मचारी मणून निवड जालेलेन पाचारन करतील सन्मान्य कुल्पती महोदय उत्कृष्ट कर्मचारी मणून निवड जालेल्य कर्मचारयला सादर करित आहे त्यन्ना योगत अद्न्य स्री विठलराव जीपकाटे रोक पारितोशीक देवन पुरस्कृत करावे ही प्रार्थना शाका अधिकारी ते सहायक कुल्सचिव आनि तस्सम या सवर्गा मधुन उत्कृष्ट कर्मचारी सव स्वाती विनोज जाधव शाका सहायक ते सहायक शाका अधिकारी आनि तस्सम या सवर्गा मधुन उत्कृष्ट कर्मचारी श्री दिलीप शेश्राव अहीर सर्व पद्विप्राप्त पद्विधरन सर्माननिय कुलपती महोदै आता दिक्षांत उपदेश देतिल सर्व पद्विधर दिक्षांत उपदेश ग्रहन करे पर्यंत अपला जागे वर उभेरातिल खड़ा लखो लगे या पिद्विधर पिठाचा कुलपती या नाताने मी आपणास प्राचेन रिशी मुनी चा संदेशाला अनुसरून पुधिल दिक्षांत उपदेश पदान करीत आहे आपन तो मनापूर्वग करण करावा उत्याचे पालन करावे सत्यमबदा धर्मंचरा स्वाध्यायान माप्रमदाह मात्र देवो भवा पित्र देवो भवा आचार देवो भवा अतिथी देवो भवा राश्ट देवो भवा एसा आदेशा एसा उपदेशा एसा बेदोप निसादात एतात अनुसासनम हे पद्वी कांक्षिनो बरील संदेश हा आपल्या अरदयार खोलवार रुजवन त्यावर अमलकरी शिस्त बद्द तेने आचरनात अनावा सर्व पद्वीधर पुढिल प्रतिद्या एका सुरात मंटिल आमी दिक्षांत उपदेशांचे चिंतन आणि मनन करून त्याव प्रमाणे आचरन करू सर्व पद्वीधर आपल्या जागेवर बस्तिल या समारंभाचे सन्माननिय अतिथी पद्मश्री प्राध्यापक मूतिलाल मदान मार्क दर्शन करतिल अम ब्रम्मा विनिन्द्र द्रमूर्त तन्वंत देवस्तवे वेदै सांकर प्रदै क्लमूत प्रिष्णदै गायंत्रियम योगिनो we are all graduates today raising our hands and bowing our heads to the Sagar to the sea of knowledge Brahma and for that I exhortate you and we prove that we have his blessings Honorable Chancellor Sir and the Governor of Maharashtra Shri Koshyari Ji, Chief Guest Shri Nitin Gadkari Ji, Honorable Minister for Road Transport and Highways, Government of India, Distinguished Vice-Chancellors of the University, Dr. V. M. Bhale, former Vice-Chancellors, members of the Executive Council, Academic Council, Board of Studies, Faculty, Distinguished Dignitaries, Invitees, Graduates Receiving the Degrees and Honours and Farmers, Media Representatives, Ladies and Gentlemen and my dear students It's a great privilege for me to be amongst you here today. Privilege because of several reasons. Privilege because I am connected with Baha Sahab and that connection has been as early as 1956 when Punjab Raoji Deshmukh came to lay the foundation stone of the college from which I graduated in Hissa. And it was my proud privilege to be coming to this institution to serve you all here as the first servant in the year 1999. And today it's again my proud privilege to be with you in the august company of our Mania Gouverner Ji and Nitin Gadkari Ji. I deem it also an honour that this 36th convocation of this university which bears the name of Baha Sahab, Dr. Punjab Rao Deshmukh, one of the pioneering architects of modern agriculture in India. I need to mention here that it was the foresightedness of Baha Sahab, the agricultural minister of this country, that we had what we say a backtrack and we had to give a new forward look to the agriculture in this country. And the results of this are before you that how we have progressed from a bagging bowl to an exporting country in food grains. I need not to dwell upon that but it's important to say that agricultural economy is something which is today anchoring the national economy. Continuously for several years agriculture economy purposefully backed by the livestock which is holding a continuous increase of 4.5% annually has been backing the total national economy and making us all proud. And that proud is because of you, the graduates who come from here, that is because of the farmers who are here and they toil the land and that is because of this lovely faculty which is present here and over the country that which train these all graduates. Friends, with over 1,418 impact agri-technologies, 173 crop varieties in all major crops, 32 farm implements registered and patented to its credit, Dr. PDKV has a university proudly discharging the activities in service to the farming society. My youngsters from the rural areas have started their employment using the PDKV doll mill as a set up for the university from the first time. The PDKV built mill doll mill has become a lifeline for rural employment. I remember here the days when we started it with, that was in 1999, that we started and we tried to give more impetus to this doll mill. And over the years, Governor Saab, that this has really fruitified into a situation. And I remember at this time, that Dr. Borker, who is not amongst us, but was instrumental in this activity. And I believe that his soul will reach his peace. We applaud his activities, which he has been doing here on this campus. Thank you. Agriculture agriculture, which we are talking about eight or ten years before, we are saying that we have said that we are in the PRAGRITY. की पत पर है आज वो एक क्रॉस रोड्स पर है एक सक्ट सड़क पर चल रहे हैं क्यूं क्यूंकि वह आज की सुच्वेशन अलग है जो कल की सुच्वेशन थी आज का अगरिकल्चर हमारे से अलग चैलेंज मांगता है आज का agriculture हमें खाली हमने produce नहीं करना है लेकिन produce करना है efficiency से करना है आज का agriculture में हमारे पास चनोती है कि इतना वो अन ग्रेन हमारे पास है लेकिन फिर भी हमारे पास कई चापकों में कहीं पर भूक मरी है हमें change तबलाओ जरूर लाना है क्योंकि हमारा जो nutrition है हमारा जो nutritional availability है वो subject नहीं है बराबर नहीं है क्योंकि हमारे पास वो सादन नहीं है जिनके जरीए हम उन तक पहुँचे तो agriculture को खाली अपने उपज की बात नहीं करनी चाहिए बर कि ये भी सोचना चाहिए कि हम उन गरीब किसान उन तक कैसे पहुँचे और वो हमारी चुनोती है हमारे agriculture graduates के सामने कर लेकर मामानिया आपने भी सुना होगा और मैंने भी सुना है कि सुपने सासकार होते हैं बच्चों आपने देखा है सुपना सासकार होते हुए किसी ने आवाज नहीं उठाई लेकिन मैंने देखा सुपना सासकार होते हुए और उस सुपने का architect हम बड़े लखी हैं हमारे बीच में बैठा है नितन जी नितन गड़ करी आज से 20 साल पहले मैंने एक सुपना बनाया था जिस सुपने का नाम मैंने बायो डायवर्सिटी पाक नागपुर में दी थी कल मैंने एक चोटा सा वीडियो देखा नितन जी और वीडियो में उसने एक्जैक्ली वो चीजे जो हमारे उस वक्त के faculty members हैं यहां पर या चात्र हैं उनको पता होगा मैंने उस जगह का नाम जो आप बायो डायवर्सिटी पाक लिया था और मेरे खायल में वो बायो डायवर्सिटी वार्ख ही उसका नाम लगना चाहिए क्योंकि Botanical Garden ये देश में कहीं है लेकिन Bio-Diversity Park को ही ने और Bio-Diversity Park में हमने क्या किया था हमने 76 किसम के आम लाए थे 38 किसम के हमने सिट्रस लाए थे केक्ट्रस लाए थे और यह हमने 400 किसम के पोदे लाए थे जो कि हम प्लांटस कहते है medicinal and nutritional plants और वो हमने एकठे एक जगह किये थे और उसके साथ हमने प्रोटेक्टिड कल्टिवेशन वहां की थी फ्लावर्स लोगों को वहां अलनिकाने के लिए हमने जो वहां पर वाटर टैंक था उसको चछत पर एक रेस्टोराइट बना दिया थे वहां ट्वाइलेक्स प्रोवाइड किये थे वहां पर हमने एक जर्ना बना दिया था और वो वो कल जब मैं देख रहा था कि आपने जो आप दांचा उसका खेंचा है मैंने समझा कि क्या बात है आप पहले कि बना आते और वो चीज़ हमारे लिए सक्सेस्फल हो जाए था मैं इस चीज़ को आपके सामने इसलिए यह कह रहा हूँ क्योंकि सोंच कोई इफेक्ट्व बनाना बड़ा जरूरी है बच्चों मेरे यह जो अफिशल तक्रीर है मेरी जो यहां पर आपके साबने बाशन है वो आप तक कौँची गया होगा लेकिन मैं उसको फिर रिपीट नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि समय की बहुत पाबंदी है और समय बहुत थोड़ा है लेकिन तीन चार चीज़ें मैं जरूर आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ और वो जरूरी भी है मिलता तो बहुत कुछ है दुनिया में और हर एक को बहुत कुछ मिलता है मगर हम गिंती किस चीज़ की करते हैं वो जो नहीं मिला हो कितना बदलाव हो जाएगा अगर हम वो देखे कि हमें मिला क्या है और उस मिले पर अपनी फाउंडेशन बनाएं क्यों कि हम एक वातावरन में हैं एक डाइरे में हैं एक इश्क में हैं एक बिलॉंगिंग में हैं दयार इश्क में अपना मुकाम पैदा कर अपनी जगे बनाओ make a place for yourself in दाइरे ज़े एक नई सुबह और एक नई शाम पैदा कर that's what the graduates are supposed to be doing तूट जाता है हर शीशा तूट जाता है हर शीशा पत्थर की चोट से तूट जाता है हर शीशा पत्थर की चोट से लेकिन आपका काम कुछ और है जो इस पत्थर को तोड़ दे वो शीशा पैदा कर और आपको यहां पर तकलीफ होते हैं colleges में लेकिन इसे ज्याता है तकलीफ आपको आगे जब आप यहां से निकलेंगे तब होगी और उस वक्त याद रखें कि जितनी आपको तकलीफ होगी वो समझो एक बहुत अंधेरी रात थी हर अंधेरी रात के बाद एक सुबह होता है रात जिसनी भी संगीन होगी सुबह उतनी ही रंगीन होगी डर न कर क्योंकि सवेरे आने वाला है उसके साथ साथ मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि अपने एक किताब जो कि उसको कहते हैं Eighth Habit स्टेफन कोवें ने कहा था कि that what is important is effectiveness to greatness अगर आप effective है आप great बन सकते हैं So how to be effective किसी को ये कहा था कि आपको effective बनाना है तो अपनी line आप जिसके साथ से बड़ा दिखाना है उसकी line से आप अपनी line बड़ी कर दो लेकिन कई बार ऐसा भी होता है हम तक कुछ हमारे में बीच में ऐसे भी लोग होते हैं जो लंबी जो बड़ी सडक है वो खेच नहीं सके естग्र लंबी जो बड़ी सडक है वो खेच नहीं सके एक लंबी line खेच नहीं सके अन्होंने पुरानी line को ही मिटाकर समूझता है कि मेरी line ही पड़ी है अब देफिटिस टेंडेंजी है लाइफ में यह व्याव टो बीडिफिक्टू मैं अबी कुछ दिन पहले आधर्निय अपने संख चालक शरी बागवत जी से मेरी मुलाकात हुई थी मैंने उनको एक चीज कहा मैंने उनसे सिंपल सवाल पूचा मैंने का साब आ वेटरनेरी में आये थे लेकिन आफ कहां चले गए इस दूसरे फिल्ड मैं उनका जवाब बहुत संदर था और मैं आपके साथ को शेर करना चाहता हूँ आखर मैं उन्होंने कहा था that it is easy to be followers but it is difficult to be leaders friends you have to be a leader to yourself don't don't think what others can do you can't do you can always do it better you can always do it better संग्तराश बनना है तो ऐसा बनिये कि हर एक अपनी मुर्थी आपसे बनाए इंटें लगानी है तो ऐसा इंट लगाने वाले बनिये कि आपसे इंट बनेगी और scientist बननना है य अगर्रिकल्चरिस बनना है ऐसा बनिये कि यह जो पृसकार छोड़कर आप पर सब के realigns हो मुझे यहां पर बलाया मुझे जो कुछ यहां युनिवर्सिरी से मिला है मैं यहां पर आज से 20 साल पहले था आपको लोगों के बीच में इस युनिवर्सिरी से जो मुझे मिला है वो मैं हूँ और मैंने पता नहीं है कि मैंने कुछ मिहां पर दे सका के नहीं लेकिन आज जो मैं हूँ मैं अर्बन करता हूँ इस संस्थान को और आपको धन्यवाद या समरंभाचे सनमाननिय मुख्य अति थी माननिय श्री नितिंजी गड़करी दिख्शांत भाशन करते डॉक्टर पंजावरो देशमुख कुर्शी विद्य पिड़ाचे चति साव्या दिख्शान समारंभा निमित्य देशाचे प्रथम कुर्शी मंत्री अधरनिय भाउसय पूर्प डॉक्टर पंजावरो देशमुख यांचे पावों समुती स्विनम्र अभिवादन करतो त्यास प्रमाणे अन्न दाता असलेले शेतकरेले ही पन अभिवादन करतो अच्चा कारेकरमाचे अध्यक्ष महाराष्टाचे महामाईम राज्यपाल अधरनिय श्री भगस्या कोशियरे जी अधरनिय अतिती माजी कुलगुरू पदमश्री डॉक्टर मदान साहट सनमान्य कुलगुरू डॉक्टर भी एम भाले कारेकरी परिशदेचे सर्व सनमान्य सदस्या माजी कुलगुरू शेक्षणिक परिशदेचे सदस्या अभ्यास मंड़ाचे सदस्या रजिस्टार डॉक्टर कलबंडे त्यास प्रमाणे सर्व प्राध्यापक विद्यार्थी मित्र मित्रिन में बगिनी शेतकरी बंदू पत्रकार अणे उपस्तित बांधवन नोणु बहणिनु सर्वपर्थम मी डॉक्टर पंजाबरो देश्मुक कुर्शी विद्यापिठाचे कुलगुरू अपले त्यास प्रमाणे अपले महाराष्ट्राचे राज्यपाल आदर्निय कुलपती कार्यकारी परश्यदेचे सर्वसन्मान्य सदस्य यानचे मनापसुन आभार मानतो कि त्याननी मला डॉक्टर अप सैंस ही मानत पद्वी प्रदान केले लिया है या बद्दल त्यांचा बद्दल रून व्यक्त करता संब्रम या करता होता कि या ही पद्वी स्विकारने चा आपन लाएक आहो कि वा नहीं हो परंतु विशेश्था माननिय कुलंगुरति नियुआमला सांगितला आणि कार्यकारी परिशदेचा निर्णे पन सांगितला त्यावली त्या सगड़यान चा बद्धेल सन्मान वेकत करना करता और त्या बद्धेल चा रून वेकत करना करता मी ठरोला कि या कारेकर्मावद्य में निश्चित पड़ने सहबागी होई खर मंझे पंजाबरो कुशी विद्यापीट ये अपले विधर्बात ले शेतकर्यान करता एक वर्दान मी विध्यार्थी अस्तानला या विध्यापिटा करता मुठी चर्वल धाली होती महाराष्ट्र मदे है विधर्बात है कुर्शी विध्यापिट वाहव या करता मुठ्धा अंदुल धाललो अनेक लोक शहित जाले होते अणि त्या सग्यान चा बलिदाना तून विधरबाला है कुर्शी विद्ध्यापिट में आल अणि देशाचे पहले कुर्शी मंत्री अणि शेतकरान ना एक प्रकारे जन्नी शेतकरान चा विकासा करता अपले जीवन समर्पित केल असे डॉक्टर पंजावरो देश्मुकेंचा नावा नी या विद्ध्यापिटा चा नाम करन जालत मलाया गोष्टीचा आनन्द है कि आज विद्ध्यापिटा नी करमवारी मदे 36 स्थान प्राप्त केले ला है या विद्ध्यापिटा मदों भारतिये कृशिये नुस्दनान परिश्रत त्याज बरबर अफगानिस्तान, नेपाड, इथोपिवया, नाइजरिया, युगांडा, इजीप, वेत्नाम, बुतान या देशातले विद्ध्यार्थी देखिले विद्ध्यापिटा नुँ शिकले ले है उत्तर उत्तर या विभागा मदे जे अनेक विशाज जे रिसर्च के लिला है तेई अतिशे महत्वाचा है या सर्व कार्याबद्देल विद्ध्यापिटा चा सगने स्टेक होल्डर चाहे त्यान समी मना पसून अभिंदन करतो थोड़ो सा गवर्नर साहबनना थसा मराधी समस्त पन थोड़ो सा मी हिंदी मदे बोलता होते तुभी पन सम्दाला ने तेई पन सम्नु शक्तिल मी नेमी एका गोश्टी वर विश्वास थेओतो की इनोवेशन, एंटर्पिनरशिप, सायंस, अच्नलोजी, रिसर्च, स्कील और सक्स्थू प्राक्टिस वी नेम इत अज़एज अज़एज अगोश्टी विश्वास थेओतो की नेमी लक्षा थेओतो अज़एटी नेमी माजय मित्रना संग्तो की नो one is waste, it is depending upon the appropriate technology, it is depending upon the vision of the leadership, you can convert waste into wealth no material is waste, no person is waste, the appropriate technology and appropriate vision can make miracles, that is the philosophy of the life अज़ मला आनन्दा है कि तुम्ही सग्यदना अज पद्वी काई लोकाना डॉक्टरेट मेली काई लोकाना पद्वया मिलालया, तुम्च्या जीवना मदे जे ज्ञान तुम्हाला मिलालया है तेचा उपयो निश्चित पड़े तुम्ही समाजा जाऊन, सांगला प्रकारे कराल असमाला दुरूर विश्वास है पहली गोश्ट जीए जी माजा मानात लियती भी तुम्हे समुर मानना है अपला ही ते जए सग्ड़ जे रिसर्च होता है ते नीड बेस रिसर्च असल पाई जाए अपला विधर्बा मदे जए कृशी विद्धय पिटा है तब विधर्बा में क्या समस्या है विधर्ब के किसान आत्मत्या क्यों कर रहे है विधर्ब के क्रॉप्स कों से है विधर्ब में क्रॉप पैटर्न कैसे बदलना होगा विधर्ब में एग्रिकल्चर में वेल्यू एडिशन कैसे करना होगा विधर्व में agriculture export को कैसे बढ़ाना होगा इसका अध्यान करके इस पर research करके value addition करके नई employment create करना agriculture growth rate को बढ़ाना और इसके लिए आवश्यक सभी बातों को निर्मान करना ये हमारी moral और वैसे भी सभी प्रकार की जिम्मेदारी है अगर हम गंबीरता से सोचेंगे तो 47 के बाद आज तक परिस्तिती में काफी बदला हुआ है जब महात्मा गांदी जी हमारे देश में स्वाधिन्ता का अंदोलन कर रहे थे तो वो कहते थे कि हमारा भारत गाओ में बसा है तब 80% population हमारी गाओ में थी पर आज हमारी population 65% हुई है यह 25% population जो है इसका migration हुआ ही इसका कारण क्या है क्या यह खुशी से हुआ है यह मजबूरी से हुआ है गाओ में किसानों के फसल को सही भाव नहीं गाओ के किसानों के बेटो को रोजगार नहीं फसल के सही दाम नहीं गाव में जाने के लिए रोड नहीं पीने के लिए शुद्ध और स्वच्छ पानी नहीं गाव में अच्छा अस्पताल नहीं बच्चों को पढ़ाने के लिए अच्छी स्कूल नहीं महाविध्याले तो सवाले में उठते तो स्वावा एक रूप से रोजगार के लिए बड़े प्रमान पर जवान लोग गाउ को छोड़ कर शहर के तरफ आने लगे और ये migration 25% हुआ क्या ही इस स्थिति को हम बदल सकते हैं हमारे देश के growth rate में manufacturing sector जो है उसका GDP growth में contribution 22 to 24% है service sector का contribution 52 to 56% है और हमारे agriculture and allied industry का contribution केवल 12% है मैं आप सब को ये प्रार्थना करूंगा मैंश पर बैठे हुए dean, हमारे professor, हमारे doctorate में ले वे सभी सनमानने अतितियों को ये प्रार्थना करूंगा that is it possible that we can take our agriculture growth rate from 12% to 20% within 5 years I feel that this is not a, it is a difficult task but it is not an impossible task ये हो सकता है और ये करने में हमारे universities की भूमी का बहुत मत पुर्णा है और इसमें सबसे बड़ी बात जो है इसमें हमें क्या-क्या करना होगा इसका जो planning and detail and planning in advance करने के अगर कोई institution है जो किसानों को need-based research के आदार पर मर्गदर्शन कर सकती है वो organization अगर कोई है तो हमारी agriculture university है जो इसकी vision दे सकती है अभी यहाँ अपने संत्रे और कपास रखा हुआ है यहाँ बहुत अच्छा चितर है मैं अभी कुछ दिन पहले संत्रे के हमारे orange institute नागपूर में है बारस सरकार का उसके कारेकर्म में गया था अभी मुझे मारे वानखेड़े बता रहे थे कि agriculture में अकोला, अमरावती नागपूर जिले में, वरधा जिले में लोग अच्छे orange की अच्छी कलम चाहते पर मिलती नहीं तो मैंने orange institute को कहा कि आपके root stock पर आप इतनी तयार नहीं कर सकते तो पहली बार उनको कहा कि आपके तंतरत म्यान से सम्रूद एप्रूव करके आप joint venture में नर्सरीज खोलो और पहली बार नर्सरीव का शुबारंब हुआ और बड़े प्रमाल पर अब orange की नर्सरी शुरू हो रही है जिसका मारदर्गसन orange research institute करेगा और root stock बदलेगा और जिसके कारण orange की quality अच्छी होगी निम्बू की quality अच्छी होगी seedless निम्बू वो हमारे किसानों को पास ये कलमे उपलब्द होगी तो हमारी productivity बढ़ेगी quality बढ़ेगी और quality बढ़ेगी तो दो पैसे मिलेगी आपको तो मैं जरूर कहूंगा कि नासिक में जाने के बाद एक शिंदे करके किसान है उनकी फॉर्मर प्रोडूस कंपनी है वो पंदरा सो करोड के अंगूर एक्सपोर्ट करते है और उन्हें शिंदे उस कारेकरम में थे उन्होंने स्पेन से दस औरेंज के कलम के साथ बना कर वो नई जातियों का सहुशोधन करने जा रहे है क्या हमारे पास हमारे किसान हमारी नीड बेस रिसर्च के आधार पर वर्ल्ड की मार्केट में जो औरेंजेस हमको चाहिए क्या वो औरेंजेस हमारा टेबल फूरूट करके औरेंज बहुत पसिद्ध है क्या उस कलमो को बना सकते है क्या हम किसानों को ये दे सकते है क्या हम ये नरसरिया खोल सकते है अभी मैं एरपोर्ट से उतरा आ रहा था तो बीच में पेड लगे थे तो मैंने पूछा कहां से आए तो उनने आंधर पदेश के वो राजमुंडरी से वो पेड लाए थे तो मैंने गा राजमुंडरी से क्यों लाए पिकेवी में क्यों नहीं होते है अगर राजमुंडरी में अगर प्लांट तैयार हो सकते है तो पिकेवी में क्यों नहीं होनी चाहिए आजू बाजू में ये प्लैंट के अच्छी नर्सरी पीकिवी में क्यों नहीं होनी चाहिए कमर्शेली नर्सरी में अज़गलग प्रकार का प्रोड़क्शन क्यों नहीं होना चाहिए यह हो सकता है और इसी से क्वालिटेटिव रिफॉर्म होगा है जब वाइस चांसलर साब मुझे मिलते तो मैं उनको अक्सार दो बाते कहता हूँ कि हमारे USA में मैं वहां गया था स्वयाब इनका पर एकर प्रोड़क्शन 30 कुंटल है अर्जेंटिना में 29 कुंटल है ब्राजील में 26 कुंटल है और विधर्ब में और महाराष्ट में और हमारे देश में 6 कुंटल वाट इस दे रिजन यू आर दे एक्सपर्ट पीपल आपको इसका जवाब देना पड़ेगा कि हमें क्या करने से हम इसकी प्रोड़क्शनी बढ़ा सकती है और इसलिए GMC'd की बात होती है विवाद का विशे बनता है पर वर्ल में जो टेक्नलोजी जो रिसर्च करके जिन्होंने हसिल किया है वो भारत में हम हसिल क्यों नहीं कर सकते हैं इस्राइल में एक एकर में 25 कुंटल का पास होता है विधर्व में क्यों नहीं होता है मुझे बहुत खुशी है मैं गन्ने में काम करता हूँ हमारे आप उल्लापूर सांगली 17 जिले में 100 टन से जादा गन्ना होता था और विधर्व में नाकपूर जिले में बंडरा जिले में वर्दा जिले में कम से कम साथ किसान ऐसे हुए है कि जो सव टन एक एक एकर में ज्यादा गन्ना का उत्पधन निकालते हैं यह सित्ध हुआ है हमारे आग किसानों में टैलेंट की कमी नहीं है उन्हें एप्रोप्रियेट वीजन देकर टेक्नोलोजी और रीसर्च करके उनको सही मार्गे दर्श एक एकर में हम फर्टिलाइजर पर दो बोरे यॉरिया की अगर बचाद करेंगे तो कितना फाइदा होगा कि to save money is to earn money तो द्रोन के साथ स्प्रेइंग करके नैनो इडिया की नैनो फेटलाइजर की नैनो पेस्टिसाइड की बात होगी यह प्रयूब कौन करेंगे आप भी करेंगे और आप अगर इसकी लिडर्शिप लेंगे आपके गाउ में तो आपका अर्थिक पाइदा होगा और आपका अनुकरन पुरा गाव करेगा और मैं आप से यही expect करता हूं कि यह appropriate leadership with appropriate vision in your particular village you are the capable leadership that you can give a capable leadership and a good experiment and good example of success story to the all type of poor farmers those who are socially, economically, educationally backward यू कन ट्रेन दें आप उनका प्रशिक्षन कर सकते हैं और इसलिए ने ने सौंशदन को लोगों के पास लेके जाना है आज मैं आपको और एक अनुरोद करूंगा अभी यह सब अग्रिकल्चर एक्सपर्ट है मैं भी कपास की खेती करता था अभी भी हमारे कपास लगाना ब कर गया अब तो हमारे अगन्ना और वेजिटेबल लगते हैं ऐसा क्यूं हुआ क्यों कि कपास में मैं जब स्टुडेंट था तब एचपोर का जमाना था एचछिक्स का जमाना था वरलक्षमी का जमाना था एल पॉर्टी सेवन ती तब बड़ा मुश्किल से मैं बहुत बह पता था उस समय मुझे एक लाख रुपे का कपास हुआ एक एकर में 11 कुंटल का पास निकला पर जब साल के आखरी में मैंने हिसाब लगाया तो इंसेक्टिसाइड फर्टिलाजर का हिसाब करने के बाद एक लाख रुपे का कपास हुआ और नब्य हजार रुपे का खर्च तो मैंने एक बार मुख्यमंत्री को कहा था कि अग्रिकल्चर उनिवसिटी की ग्रैंड समाप्त कर दो और इनको को ये जो तंखा लेरे पाचवा छटवा वेतन आयोग इनको को सीड़ प्लाट लो जॉइंट वेंचर करो सीड़ से और अग्रिकल्चर प्रोडक्शन की ददद जार एकर जमीन है उससे पैसे कमा उससे अपना पगार निकालो तब इनका सुशधन ठीक होगा और अच्छा काम हो सके अब मेरे उपर आप नाराज होंगे पर हम आपको पाचवा वेतनायोग छटवा वेतनायोग देखे अग्रिकल्चर उनिसिटी गाटे में और कुछ भी बात बोलते तो विसी बोलते पैसा नहीं है सब काम में हमको राज्यत सरकार और भारत सरकार से पैसा चाहिए तो आप अगर खेती अगर एकोनोमिक लिए वायबल नहीं करते तो किसान कैसे करेगा आपका पुरूवन एक्जामपल अगर प्रोफिटेबल नहीं होता तो किसा करना होगा मैं अभी टेक्नोलोजी सेवी हूँ और मैं कोई भी बात प्रूवन बिना नहीं बात करते हूँ यह मैंने अभी हॉल उपर देख रहा था मेरा आप से अनुरोध है कि यह हॉल पर उपर में जो ट्रांसपरंट है वो छोड़ दो बाकी बास सोलर लगा दो 70% सोलर प पानी आ गया वो पानी में इलेक्ट्रोलाइजर एक करोड का है वो ग्रीन हड्रोजन तयार करो और एक जनरेटर से बायो इथेनल का वो किरलोशकर कंपनी ने बना लिया है मेरे घर पे मैंने लगाया वो लगा दो और ग्रीन हड्रोजन तयार करो और रोड पर एक पंप डा average मिलेगा तो कोई पेट्रोल डिजल यूदे नहीं करेगा मैंने अभी गवर्नर साब को कहा कि मेरे घर पर दिल्ली आईए मैं हैड्रोजन के कार में आपको घुवाऊं में मर्सेडिस से भी अच्छी कार है दुआ भी नहीं होता इस इस दो फ्यूचर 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 टेक्नोलोजी और अप्रोप्रियेट विजन फर दो फ्यूचर यू कान डोनेट आप डोनेट विजन आप दे सकते हो एक यह चावल मका लगा कर कोई भविश्य बदलेगा मेरा विश्मस इसके उपर का उड़ गया बीस साल मेंने मेहनद थी अब अन्ना दाता नहीं उर्जा दाता बनो और मेरी बैतों से तुमारे सब के गाड़ियों के पेट्रोल में अकोला बुल्डाना जिले तक मैंने हमने बनाए हुआ इथेनॉल डाला हुआ है 10 परसेंट अब मैं 20 परसेंट आरा है और तुमारे गाड़ी में चल रहा है जितनी स्कूटर चल रही जितनी इंडियन और भारत पेट्रोलियम के पंप है न हमारे किसानों का हमने मैंने विधर्ब में तयार के वा इथेनॉल डाला है और अभी टोयेटो कंपनी की गाड़ी आई है वो फ्लेक्स इंजिन पर है हंडर परसेंट बायो इथेनॉल और मदान साहब को मैं बताऊंगा कि रिसेर्च में दम कितना है मैंने रशिया से सुना कि एक सैंटिस थे उन्होंने इथेनॉल के कैलरिक वैल्यू पेट्रोल के बराबर की तो एक लीटर पेट्रोल बराबर वन लीटर तीन सो एमेल इथेनॉल था तो जब मैंने ये देखा तो मैंने रशिया सैंटिस को इंडिया में बुलाया मेरा प्रेजेंटेशन होने के बाद मैंने इंडियान ओईल के चेर्मन वैज्य साहब है और एक राम कुमार करके फरिदाबाद में लेबाटरी के डारेटर बहुत अच्छे विद्वान सैंटिस्ट है और पेट्रोलियम मंत्री को घर पे बुलाया और रशियान सैंटिस्ट से उनकी मुलाकत कर दी तो राम कुमार जी बहुत बड़े सैंटिस्ट है पेट्रोलियम के उनने का सर कैना रिक्वेस्ट यो अनला बोलो कुछ भी बोलो सर यार टेलिंग बट आई फिल इस वेरी डिफिकल्ट इस नाट गूं तो हैपन मैंने उनको का राम कुमार जी गाजर की पुगी है ट्राय करके देखो बचती है तो बजाओ नहीं तो खालो इनको भेज़ दो वापस तीन मैंने प्रयोग हुआ और आप्टर थ्री मन्त राम कुमार जी ने मुझे और पेट्रोले मंत्री को जवाब दिया कि एक्स्परिमेंट इस सक्सेस्पूर नाउज़ इथेनॉल कैलरीक वैली इस इक्वल टू पेट्रोल और हम इसको एक्सेप करेंगे एक नीरने से देश के बीस हजार करोड रुपे का बचत हुआ बीस हजार करोड और मैं आपको विश्वास से साथ कह रहा हूँ मैं जो जो कहता हूँ वो सिद्ध हुआ है 2004 से बोलते रहता हूँ पहले तो लोग मुझे पागल समझते थे फिर दी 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 मैं बोलता हूँ वही बात कहते हैं और एक एक बात प्रू हुई पास साल के बाद पेट्रोल देश से समाप्त हो जाएगा आपकी स्कूटर आपकी कार एक तो हैड्रोजन पे होगी ग्रीन हैड्रोजन पर या एथेनॉल पर फ्लेक्स इंजिन पर होगी या CNG और LNG पर होगी मैं विशी साब को प्रार्थना करूँगा कि अब एक टर्न राइस्ट्रो पास टर्न राइस्ट्रो एक टर्न बायो CNG और बायो LNG दे रहा है अब पंजाब में इंडियन ओईल ने प्लान डाला हुआ है कि परली से एक लाक लीटर इथेनॉल और देड़ सो टर्न बायो बिटुमिन बना रहा है बायो यूजिंग बायो टेकनलोजी हम बायो मास को बढ़ाए और बायो मास का उपयोग करके हम फ्यूवेल को तयार करें आखिर वर्ल्ड में जगडा किसका है फूड फ्यूवेल एंड फर्टिलाइजर पूरे वर्ल्ड की ग्लोबल एकोनोमी तीन बातों के तरफ गूम रही है और इसलिए मैं पंजावरो कुर्शी विद्धापिट से अनुरूद करूँगा कि आने वाले पचीस साल के लिए विधर्भ के लिए मैं भी कोशिश करो कि हमारा कपास एक्सपोर्ट हो हमारा सूत एक्सपोर्ट वमने सिंधी में वर्दा जिले में ड्राइपोर्ट डाला हुआ है बंगलादेश से मेरी बात हुई है और यहां से पूरा एक्सपोर्ट अब बंगलादेश में सूत और कपास का करने की योजना बनाई है मेरा विश्वा से हमारा संत्रा वर्ल्ड में जाएगा और इन सब बातों के लिए आपका सैयोग चाहिए यूर डेवलोप्मेंट ओरियंटेल लीडर्शिप यूर रिविजन विट टेक्नोलोजी रिसर्च और साइंस और आपको बदो मेरे जिवन की सबसे बड़ी चिंता है यूर इसलिए प्रेक्टिकल अप्रोच आउट ओब बॉक्स थिंकिंग और आप लोग जो है नोकरी मांगने वाले मत बनो नोकरी देने वाले बनो ये क्लास बन, क्लास टू ये काम नहीं है ये जिनको बनना है उनको बनने दो ये सब अच्छे है जो नोकरी कर रहे है आप नोकरी देने वाले बनो मैंने अपने जीवन में यह तही किया था मेरी मा मुझे कहती थी तुम बैंक में नोकरी करो मेरे बेहनों ही नुकलियर सेंटिस्ट थे बेहन कहती थी तुम नोकरी करो मैंने वह नहीं करूँगा अब मैं अग्रिकल्चर में काम करता हूँ और मेरा टरनोर 1500 करूड है मेरे प्रोजेक्ट का अभी 5000 करूड हो देका दो साल में मैं 15000 लोगों को रोजगार दिया हूँ और मैं बिल्कूल अभी इस मत काओ कि मैं लोगों को आई वे कहता हूँ कि एम्प्लॉइमेंट क्रियेट करो जैसे देश के लिए वेल्थ क्रियेट करना है वैसे विधर्ब के लिए रोजगार निर्मान करना है अग्रिकल्चर में रूरल ट्राइबल फिल्ड में आप इंटर्पिनर्शिप को डेवलप करके विधर्ब को सम्रुद्द और संपन्न बनाने के लिए आप रोजगार निर्मान करोड टेकनलोजी और इनोवेशन के साथ और इसलिए मैं रुधे से आप सब को बहुत बहुत शुबकामाना और शुबच्छाए देता हूँ मैं बिजिनेसमन नहीं हूँ मैं तो रोड, टनेल और रोड इसका सब का एक्सपरटाइज मेरे पास है पर मैं कम्प्लिटले अग्रिकल्चर और रूरल में काम करता हूँ वाटर कॉंजर्वेशन में काम करता हूँ अब परमपारिक उर्जा पर काम करता हूँ और खुद प्रयोक करता हूँ 10-25 करोड साल के गवाता हूँ उसमें पर मैं यही चाहता हूँ कि एक दीन ऐसा आएगा यह प्रूवन टेक्नलोजी विधर्व के तस्वीर को बदल देगी और आप जैसे यंग, टैलेंटेड, इंजिनेरिंग, साइन्स, ट्रेंड, ग्रेजुएट, मैन पावर को देखकर मेरा विश्वास बढ़ता है मेरा कॉंफिडेंस बढ़ता है और आने वाले समय में आप सब के सहयोग से, उनिशिटी के सहयोग से ये सोशो एकोनोमिक ट्रांसफर्मेशन होगा विदर्ब का किसान आत्मत्या नहीं करेगा और विदर्ब से अग्रिकल्चर एक्सपोर्ट, एंप्लामेंट पोटेंशल क्रियेट होगा और विदर्ब की अग्रिकल्चर ग्रोथ रेट देश में सबसे ज़्यादा होगी आप सब के बरोसे यही सपना निश्चित रुप से पूरा होगा इसी विश्वास के साथ आपको जो डिग्रिया मिली है उसका निश्चित रुप से आपके जीवन में आपकी प्रगति हो आपका विकास हो इसी प्रार्थना और शुवेच्छा के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ दन्यवाद अपनी बात को समाप्त करता है अपनी बात करता है निचे यह रिखा करना है इसका डोक्टर पंजाब राव देश्मक क्रिसे विद्यापिट अकोला के 36 कन्वोकेशन के अउसर पर हमारे मद्यम है अभी आप जिनको सुन रहे थे मुझे लग रहा था आप सुनी ने रहे थे बलकि उनको ध्यान से सुन रहे थे और ध्यान से सुनी ने रहे थे बलकि यह भी सोच रहे थे कि हम भी गटकरी जैसे कैसे बना तो ऐसे हमारे आधर्स केंद्री मंत्री आधने नितन गटकरी जी हमारे वाई शांसलर दक्टर विलास वाले जी आज प्रमो क्रुप से बोलने वाले पूर्वा वाई शांसलर दक्टर रमल वदान जी कुल सची हुजे, सभी प्रद्यापा गन, मनेजमेंट के सदस्य गन, अविवावा गन और आज जिन सब को डिफरेंट डिग्रीज पद्वी मिली है, ऐसे सभी चात्र चात्रा गन मैं सबसे पहले आज जिन लोगों को अलग अलग डिग्रीज मिली है, वद्वी मिली है, उन सब का अविनंदन करता हूँ, I congratulate you all and wish you best of luck. अब पंजाब राओ देश मुख के नाम से ये विश्वी द्यालाई है, विद्या पीट है, और देश मुख जे इस देश के पहले कृषि मंतरी थे, अगरी कल्चर मिनिस्टर थे, और इस देश में कृषि को बढ़ाने का उनुका अपना योगदान रहा है, और आप सब सभ अभागे साली हैं, कि ऐसे इनिवस्टी के आप सब चातर चातर आये हैं, और आज हमारे देश के अंदर, अभी जो लास्ट मैं, कैटकरी साब ने कहा, किसान आत्म हत्या करता है, मुझे भी बड़ा अश्यर होता है, जब मैं सुनता था कि बंबे भारत की फाइनेंशियल कॉमर्शियल कपिटन है, बंबे महराष्ट में है, बंबे इंड़स्टिलाइज इस प्रकार का प्रदेश है, उसके बाद भी, यहां का किसान आत्म हत्या करता है, यह मुझे समझ में नहीं आता था, पर जब मैं यहां आया तो मैंने देखा, कि मैं आते ही आते, जब मेरे आदे दिन बारिस थी, और तबसे हर साल बारिस हो रही है, और जिस दिन मैं यहां छोड़के जाओगा, उस दिन भी बारिस होगी, लेकिन उससे पहले यहां दुसकाल, पहली बार मैंने सब्द सुना निटेंजी, कि दुसकाल क्या सब्द है, हमारे आकाल बोलते हैं, तो आप कहां बोलते हैं, दुसकाल है, मेरे राष्टपती सासन लाग लाग हो गया, सारे किसान, हमको कंपनसेशन दो, फला दो, हमने दिया किसान खुस हो गया, लग बिसाए है, लेकिन, मैं यह बिसाए आपके सामने इसने रख रहा हूँ, कि आप सब चात्र चात्रा हैं, यहां जब अध्यन करते हैं, तो हम सोच के क्या आते हैं, मेरे गावाले जब मैं पढ़ा लिखा, पढ़ लिख करके, मैंने कोई नौकरी फौकरी नहीं की, समाज के काम में लग गया, तो पहले तो कहते हैं, पागल है, साला इतना पढ़ाई लिखाई की, इंगलिस से में कि अब जो है, कुछ करता ही नहीं है, तो बाद-बाद में जब देखा कि नहीं, जिस काम में मैं लगा उसका देश में यस फैल रहा है, मेरे को भी लोग मानने लग गए हैं, तो सब मेरे पास आते हैं, अरे, बहुत अच्छा है, तो बो करते थे यार तुम जब बहुत छोट अब कर नियु थिंग आयोजे स्टुडे नॉप और बॉय आप इंटिर्यर विलेज, जहां आज भी गारी नहीं जाती है, मेरे घर में मोटर नहीं जाती है, थोड़ा दूर सी जाना पड़ता है, तो इस सब्द में इसलिए कहा, कि अधर आल, अभी मदान कह रहे थे, कि ड् पड़े हैं, डिटेचर पड़े हैं, हम एक ही चीज़ सोचते हैं, क्या करना है, हमारे गारजन भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बेटा, बेटी, I.S. बनना है, I.P.S. बनना है, और मैंने देखा कि मेरे समय में, I'm talking about some 50 years back, कुछ लड़के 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 तो एक बार, दो बार, तीन बार, I.S. P.C.S. ब्राइट स्टुडेंट्स कोशिस करते हैं, और जब नहीं निकलते हैं, तो पागल हो जाएं, अभी कुन सा लक्से हैं, भाई, कि आप केवल इस प्लाइन पर सोचो, कि मुझे तो नहीं बढ़िया से बढ़िया नोक्री करने, मैं नहीं कर लेकिन, हमारा लक्स क्या होना चाहिए, वट इस अवर एम, जी उनका एम क्या है, हम लोग बच्चमन में पढ़ते थे, कि सरवन कमार कैसे मातरी भक्त पातरी पित्र भक्त था, वह उमको शिखाये जाता था, कि बच्चों माता पिता के भक्त बनो, हरी सुन की कहानी, सरवन कमार की, धृरूब की, प्रराद की, ये कहानिया हमको बताई जाती थी, क्यों बताई जाती थी, उस कहानियों के माध्यम से, वो हमारे अंदर ये इनकलकेट करते थे, कि तुमको एक आदर्स नागिरिक बनना है, एन आइडियल सिटिजन, ये हमने क अब आपके सामने नितिन कटकरी साहब है, आप इनको किसी भी से पर बोलिए, मैं तो भासन दे सकता हूँ, खोदो एगंटा बोल सकता हूँ, आपके सामने दो घंटा भी बोल सकता हूँ, पर काम करना हो, सीखना हो, तो जरा नितिन कटकरी के पाई जाओ, और इसलिए नित इस विद्यालाई में मैं आपको हुंदरणरी डॉक्टर अफ लिट्रेचर दे रहा हूँ एदि मेरे पास कोई और बड़ी चीज होती वो है तो नहीं दिखती नहीं है पर उससे बड़ी चीज मेरा दिल है वो भी आपको समर्पीता है आपके सामने पेठे ना आपको कोई एकली नमरे का जाने की जरुवत नहीं है वो स्वामी नातन को या का है वो भूर कर क्या देखने की जरुवत नहीं है I need just to see अभी वो बोले कि hydrogen green hydrogen power आपने को काई मैंने आपके वीजी साफ से काई कि मैं अपने राजभावन में मैंने बहुत पर्योक का रखे हुआ अभी नितिन जाएंगे तो उनको अच्छा लगेगा बहुत से वो यहां नहीं बोलों का टाइम नहीं है मैं राजभावन में 500 किलोवाट का green hydrogen लगाऊँगा तो यह क्या है कि हम सब लोग क्या क्या नहीं कर सकते हैं अगर यह सीखना हो यह आपको बता सकता हूँ या तो नरेन मोधी को देखो या फिर सामने नितिन गटकरी वहां तुम पहुंच नहीं पाओगे यह राज दिन आपके पास है और इनके प्रयोग देखो जैने क्या-क्या प्रयोग करते रहते हैं यह कोई खिसान नहीं है जही तरह से कि यह गरीब खिसान के बच्चे नहीं है लेकिन क्रिशी के अंदर इनकी इसे माश्टरी एंटिम्स एवन और प्रोफेसर विल असे कि वह यह यह नहीं मैं वेज नथिक टू थे अग्रीक अग्रीग कल्चर एंग विल्ली अग्रीक परिमेंट विल्ली सुम्नी सेक्सद्वरिमेंट अभी बैस प्यार अभी बाया उस्की सब बात कर रहे दें और सारी आखरे साहब पड़े लिख लिया नोकरी नहीं मिलती है जो बोलो नोकरी नहीं मिलती है अब बताओ इतने यहां पर आपके प्येजडी पेदा हो गए अब पहले तो लड़के लड़के मुलका मुलका अब तो सारी मुलके भी प्येजडी हो गए अब भाई इत्न को कहा मिले हुँए मेरे को नाराज बरी अर्चना हमारे हमारे बच्चों को मना क्यों कर रहे हुँ देखो हमारे हिंदी में नितन जी घाग कभी हुए है घाग जो ग्रामीन कह भी थे ग्रामीन तो घाग कभी तो घाग कभी कहते थे, उत्तम खेती, मध्यम बाम, निकरिष्ट चाकरी, भीक निदान तो समझते हो जुसए को, उत्तम खेती जो्टा है, अगरी कल्चर है, यह सबसे उत्तम है, इपस्थ है, उसके बाद क्या है, तो वट तो, वट इस नेच्श, घ् ranked के बाद क्या है क्रिश के बाद, बान माने पिजीनस, वोले खेती सबसे बढ़िया है और यू आर ओल फोर्टनेटी तब यू आर दिस्टूड़ाइन अप अग्री कल्चर किते सोबागे साल ही हो मद्यमबान उसके बाद कौन सी चीज है उसके बाद बिजिनस से किंड सीज है निकरिष्ट चाकरी जिसको आज लोग सर्विस कहते हो नौकरी कहते हो आप बुराबत मना प्रोपेशर लोगो है वो कह गहे है कि ये तो निकरिष्ट है बेकार है खतब है और उसके बाद और उसनी खराब क्या है भीक निदान और बोले भीक मागना तो मरने के समान है और किसान था गाओं का अद्मी था आपके गाओं में भी एसे बहुत लोग में लेंगे जो इतनी अच्छी अच्छी बातां करता है उनके पाश आओ सुदो मुझे ज़ी ज़ी कभी कभी मैं गाओं जाता था ने जो प्रटने जो नो चीखा ने ये सीखा ने भी सीखा क्यों तो यह जो कहती है यह सबसे उत्तम है और महरास्टर में तो आप कितने ही चीजों में आगे हैं आपके यहां का कादा प्याज ओनियन कादा बोलते हैं ला कादा ओनियन कहा नहीं जाता है देश पर में आपके हैं का दारीम अनार दारीम बोलते हैं तो अनार वो कहा नहीं जाता है तो एक से एक चीज़े यहां पर रहे हैं अच्छी चीज़े हैं पर बगल में किशान आत्माद्या है हमारा सिंकल पर ना चीए मैं नहीं कहता हूं कि आप I.E.S मत बनो, I.P.S नबनो, बनिये, अच्छे लड़के अच्छे लड़के जाएंगे तो देश को अच्छा बनाएंगे, अब लड़के तो कमी निकलते हैं लड़के निकलते हैं आज क्या, ओनली गर्ड इन I.E.S, फर्स्ट गर्ड, सेकेंड गर थर्ड गर्ड आएंगे तो आना थर्ड पोजीशन, फिप्त पोजीशन, सेबन पोजीशन, और गर्ड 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 इनके साथ लड़कें पड़ती थी, कैसा हो जाएगा करें अब इतना आप आगे बढ़ रहे हो, एडवांस, लाइक अनीधिंग, लेकिन हम क्रश क्या बिद्यार थी है, कैसे कर सकते हैं, फिछली दुन आपने पड़ा होगा दो तीन साल पहले, हर्याना की एक लड़की, हाड़ वार्ड से, उसने MBA किया, वहां पड़ा रही थी, वहां सोड़ करके गाव आई, और गाव आ करके गाव की सरपंच बन गई, और सरपंच बन के गाव का उध्धार कर रही है, तुम क्यों नहीं ऐसा कुछ कर सकते कि, जिसके माध्यम से, हमारा देश आज, आज़ादी का, अमर्त महसो मना रहा है, आज के इस दीख शान्त समारंब से, एक ऐसा, अमर्त तो निकल है, मैं कोई आपसे हाथ ख़ड़ा नहीं करवा रहा लेकिन संकल्प करो, कि इस अमर्त महसो में, इस बिदर्ब के अंदर, हम अमर्त पैदा करेंगे, आप लोग कर सकते हैं, उसके लिए थोड़ा इछा चाहिए, इछा सकती चाहिए, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, नितिन जी मैं बहुत से इंवर्स्टीज में गया हूँ, और सारे उवर्स्टीज में, आप लोग में सक, काम देकर कोई रोड़ बना रहा है, कोई रह Сब्सक्त, अपना अर्ची के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अफो कोसिस कर ये, मेरे एक इतने हैं वो भी राज्यपाल है वो एक का महाविद्याले चलाते थे कुरुक्सेत्र में वहाँ उन्होंने एक गाई के गोमुत्र से एक एकड़ की पूरी खेती करवा दी उदारन प्रस्तुत कर दिया यह पराली है सक्रबल क्या कराता है कि वो जलाते नहीं उसको जमीन के निचे रखा उसी गोमुत्र से शुक्या और उसी में से कि अचारे जीनिये तो हमारे करांती ला दी है आज माने देखा जलाता से प्रदान मुंत्री जी स्वय मुद्गाटन कर दिया गे प्राकृतिक खेती के लिए और वो तो कोई कर्शी के बिगानी के भी ठेगी हमारे आचारी जी अचारी है लेकिन मन के अंदर इच्छा कि हम फटिलाइज बिगानी के बोलेंगे कि उसे उत्पादन कम होगा यह लोग काते है और गनिश्य में उत्पादन कम होता है यह दो आखिर जो मर्दा की जो सोईल की जीवन है वो तो निच्रली में पैदा होगा ना आगे या नेच्छा होगा आप और हम नेच्रल खाना खाएंगे तो अच्छा होगा या कि रोज अटा नुडल को खाते रहोगे तो अच्छा रहेगा उसका एक आनंदी हो लग है ऐसे धर्ती का शॉइल का है इस स्वाइल को मर्दा को हम कैसे बचाएं एक जो साइंस से संबन्द नहीं कर्सी से संबन्द नहीं वो हमारे गुषात के राज जेपाल जी ने का मैं आपके प्रोफेसर उस कहता हूँ कि जिसके कारण से हमारे जमीन बची रहा है उसकी उत्पादकता बढ़ती रहा है खतम नहो तो एम का प्रियो कह सकते है कुछ अच्छा ने के सूचना चाहिए आपके लिए रहा है नेस्ट करें ने ने चाहिए विश्क रहा है झाल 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 तो जे बांची न तो ते ना हो प्राणी जात वरिशत सक्ड़ मंदरी इश्वन निष्थांची माधियारी अजवरत दूमंदरी इश्वेट दूभूताई चला कल्पतरों से आरभूंदरी जेतना चिंसामने से गाअख दोलती जे अरणव बियुशा से आर्ण। चन्ब्रमेजी अनाचन मार्तन जेता पहिए पेसर वाहे सदाल लुद्र सोयरे हो किम्भ हुदा सर्व सुखी पूर्ण हो दी पिजियों कि भजे जो आदे पुरोय अथं देकर आणे ग्रन्थो पजीवी विशेशे लोपिए। ग्रुष्टा ग्रुष्ट विजये, हो आवेजिये, एत्मने श्री विश्वेशरा, हाहु ये दान पता, गिर्ने वरे ध्यान दे, सुखिया साओ, प्रुष्ट विजया अवेजिये, हाहु ये दान। प्रुष्ट विजया अवेजिये, हाहु ये ओ। विद्यापिठाचे कुलसेच्यों सन्माननिया कुलपती महोदे अन्ना दिक्षान्त समारंभाचा समारोग करणेची विनन्ति करतील सन्मानिया कुलपती महोदे दिक्षान्त समारंभा समाप्त जालेचे घोशित करावे ची विनन्ति सर्व सभाजन राश्रगेता करिता उभे रहतेल सर्वाजन राश्रगेता करिता उभे रहते हैं सर्वाजन राश्रगेता करिता उभे रहते हैं सर्वाजन राश्रगेता उभे रहते हैं झाल झाल